इंडिया में जब भी कुछ पहली बार होता है तो उसे जानना सबसे इंपॉर्टेंट होता है। तो इंडिया की पहली इंश्योरेंस पॉलिसी इशू हुई है ब्रेल में। आपको ब्रेल लिपि के बारे में पता होगा, जो लोग आंखों से देख नहीं पाते हैं उनके लिए ब्रेल लिपि बनाई गई। मतलब आपने देखा होगा डॉट्स ऐसे उभरे हुए जिसे अपने दोनों हाथों से टच करके ऐसे लोग जो देख नहीं सकते वो पढ़ते हैं। तो इसलिए इंडिया में इंश्योरेंस के क्षेत्र में ऐसा पहली बार हुआ है कि जब ब्रेल लिपि में इंश्योरेंस पॉलिसी इशू करी गई। किसने इशू करी है, क्या इसके फ़ायदे हैं, और सिर्फ इंश्योरेंस पॉलिसी तक ही सीमित नहीं है, एम्प्लॉयबिलिटी कैसे इसमें बढ़ेगी, सब कुछ हम इस वीडियो में समझेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आपका स्वागत है। तो जो स्टार हेल्थ एलाइड इंश्योरेंस है, आपने नाम सुन रखा होगा, इसने इंट्रोड्यूस करी है इंडिया की पहली इंश्योरेंस पॉलिसी जो कि ब्रेल में होने वाली है। ये एक एग्जाम्पल के लिए मैंने दिखा रखा है कि ब्रेल लिपि जो होती है या ब्रेल सिस्टम जो होता है पढ़ने का और लिखने का, उसमें ऐसे डॉट्स के माध्यम से हर एक लेटर को कैसे दर्शाया जाता है। तो ये जो इनिशिएटिव है इसका नाम बहुत आपको याद रखने की जरूरत होगी, स्पेशल केयर गोल्ड, ये इसका नाम है इनिशिएटिव का, जो कि स्पेसिफिकली टेलर्ड है डिसेबिलिटीज़ के साथ जो पर्सन्स हैं उनके लिए। और यहाँ पर जो विजुअली इम्पेयर्ड हैं उनके लिए ही ये ब्रेल में इस पॉलिसी को यहाँ पे रिलीज़ किया जाएगा। तो ये जो लॉन्च है एक तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारी सोसाइटी के ऐसे सेक्शंस हैं जिनके बारे में पहले बहुत ज़्यादा नहीं सोचा जाता था, अब सोचा जा रहा है, तो ये बहुत ही अच्छा निर्णय एक होगा। आगे इसे और भी लोग फॉलो करें और सिर्फ एक इंश्योरेंस के क्षेत्र में ही नहीं बल्कि हर एक क्षेत्र में ऐसा ज़रूर होना चाहिए। तो अगर हम बात करें कि इस पॉलिसी में किसके लिए पॉलिसी होने वाली या फिर ये जो प्रोग्राम है किसके लिए है, तो ऐसे सारे पर्सन्स जिनमें 40% या उससे अधिक की डिसेबिलिटी है, सिर्फ विजुअली इम्पेयर्ड तो नहीं, विजुअली इम्पेयर्ड के लिए खास तौर पे ब्रेल में होगा, बाकी जो फिजिकल, फिजिकल सेंसरी या फिर कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट है जिनके अंदर, सबके लिए ये जो प्रोग्राम है स्पेशल केयर गोल्ड ये होने वाला है। अब यहाँ पे आपको ये जो पॉलिसी होगी ये कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ कवरेज देगी, मतलब जो विजुअली इम्पेयर्ड हैं उनको खास तौर पे यहाँ पे ध्यान में रखा गया है कि ऐसे जो मेडिकल ट्रीटमेंट्स हैं, सपोर्ट सर्विसेज हैं जो कि पहले के जो इंश्योरेंस पॉलिसीज़ हुआ करती थी ट्रेडिशनल उसमें नहीं मिलते थे, वो अब इस इनिशिएटिव में मिला करेंगे। तो ये ऐसे लोगों के लिए कह सकते हैं बहुत अच्छी इनिशिएटिव है। फिर अगर इसमें बात करें कि इसको कैसे कोलेबरेट करके डेवलप किया गया है, तो ये जो ब्रेल वर्जन है पॉलिसी का, इसको बनाने के लिए National Association of the Blind NAB जिसको शॉर्ट में कहते हैं, उसके साथ स्टार हेल्थ एलाइड इंश्योरेंस ने पार्टनरशिप करी और ये पूरा जो पॉलिसी है इसका डेवलपमेंट किया। इसमें जो एक्सपर्ट हैं कैटेगरी मतलब इस क्षेत्र के, उनको यहाँ पे लाया गया ताकि जो सोल्यूशन डेवलप किया जाए वो बहुत ही ज़्यादा सुटेबल हो जिस पर्सन या जिस कैटेगरी के लिए डेवलप किया जा रहा है उनके लिए। और यहाँ पे ये भी बात बताई गया कि पॉलिसी सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड करेगी ये जो इनिशिएटिव है, बल्कि ये फाइनेंशियल इंक्लूसिविटी को भी बढ़ावा देगी। कैसे? कि ये जो विजुअली इंपेयर्ड इंडिविजुअल्स हैं उनको इन लाइसेंस्ड इंश्योरेंस एजेंट बनाने का भी काम करेगी। मतलब ये जो इनिशिएटिव है सिर्फ ऐसा नहीं हेल्थ इंश्योरेंस या फिर हेल्थ प्रोडक्ट एक दे दिया इंश्योरेंस का कि आपको मिल जाएगा। इस इनिशिएटिव के तहत ऐसे व्यक्ति जो विजुअली इम्पेयर्ड हैं, अगर वो चाहते हैं कि इस फील्ड में आगे बढ़ें तो उनको लाइसेंस्ड इंश्योरेंस एजेंट बनाने का भी यहाँ पे मौका होगा। और इसमें जो एग्ज़ाम प्रिपरेशन होती है लाइसेंस इंश्योरेंस एजेंट बनने के लिए, ऑडियो ट्रेनिंग जो होगी, डेडिकेटेड असिस्टेंस जो हॉटलाइंस होती हैं, वो सारे सपोर्ट जो है स्टार हेल्थ वाले प्रोवाइड करेंगे। तो वही मैं कह रहा था शुरुआत में ही कि सिर्फ ये एक इंश्योरेंस टाइप ही नहीं है, बल्कि जो इनिशिएटिव है इससे एम्प्लॉयबिलिटी भी बढ़ेगी, जिससे ऐसे लोग जो हो सकता है इस क्षेत्र में जाना चाहते हो, अपना करियर बनाना चाहते हो, लेकिन अभी तक इस तरह का सिस्टम था ही नहीं कि वो चीज़ों को पढ़ पाएँ, सुन पाएँ, अपने से खुद से अपने आप को ट्रेन कर पाएँ, ब्रेल में वो था ही नहीं। तो अब इसे लाया गया है जिससे अब इनकी जो ट्रेनिंग है वो भी हो पाएगी और ये इस फील्ड में भी काम कर पाएंगे। अगर हम बात करें कि इसकी इस तरह का जो इनिशिएटिव है इसका उद्देश्य क्या है, तो सिंपल सी बात है कि इंक्लूसिविटी को लाने का प्रयास किया जा रहा है। इंक्लूसिविटी का मतलब कि पहले अगर देखा जाए तो हम केवल एक जो सामान्य व्यक्ति है उसी के बारे में सोचते हैं, जिसके हाथ पैर आँख नाक कान दिमाग सब कुछ सही है, उसी को लेकर के सारे डेवलपमेंट होते हैं। लेकिन अब धीरे धीरे देखा ऐसा जा रहा है कि जैसे आप कहीं पे जाते हैं तो आपको सीढ़ियाँ मिलती हैं, उसके साथ साथ आपको एक ऐसा इंक्लाइंड प्लेन सरफेस भी मिलता है। वो ऐसे लोगों के लिए है जो सीढ़ी नहीं चढ़ सकते हैं या पैर उनके ख़राब हैं, तो अगर वो व्हील चेयर से आ रहे हैं तो उस व्हील चेयर को आसानी से उसके ऊपर लुढ़का करके या फिर उसे कोई पर्सन सपोर्ट करके या खुद भी उसे ऊपर ले जाया जा सकता है, जो सीढ़ी पे पॉसिबल नहीं था। तो इस तरह की जो इंक्लूसिविटी आ रही है, इस तरह के जो कह सकते हैं कि इनिशिएटिव हैं, इनके द्वारा ही आ रही है। और ये जो स्पेशल केयर गोल्ड इनिशिएटिव है, ये I R D A I मतलब insurance regulatory development authority of India का जो एक एम है इंश्योरेंस फॉर ऑल बाय 2047, इसके साथ अलाइन है। ये इंडिया में आपको पता होगा कि इंश्योरेंस का जो पेनेट्रेशन है वो काफ़ी कम है कंपेयर टू जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं उनकी तुलना में, क्योंकि इंडिया में इंश्योरेंस को लेकर के अभी भी उतनी अवेयरनेस नहीं है और लोग कराते भी नहीं हैं। तो इस वजह से अगर इंश्योरेंस हमारा पेनेट्रेशन कम है तो इसको बढ़ाने के लिए इस तरह के इनिशिएटिव लाए जा रहे हैं। और ये एम रखा गया है कि 2047 तक सभी लोगों के पास जो इंश्योरेंस सुविधाएं हैं वो पहुंच सकें। तो इसके तहत काम किया जा रहा है। तो उसमें तो सारे लोग आएंगे, सिर्फ ऐसे लोग नहीं आएंगे जो सब हर तरफ से ठीक ठाक हैं, उसमें तो हमें सबको लेकर के चलना होगा। तो ये उससे भी अलाइन है। तो एम डी सी ओ हैं स्टार हेल्थ इंश्योरेंस के आनंद रॉय, उन्होंने ये बताया कि लिखा हुआ है कि that this milestone align with their mission to deliver equitable access to health insurance, कि मतलब कि हेल्थ इंश्योरेंस जो प्रोडक्ट है उस वो सब तक उसकी पहुंच हो और सबके लिए कैटर करे, ये इस मोटो या फिर कह सकते हैं इस एम के साथ इन्होंने इसे लॉन्च किया है। और ये जो हेल्थ स्टार हेल्थ का इनिशिएटिव है इस बात को भी ये हाईलाइट करता है कि जो इकोनॉमिक इम्पैक्ट है of vision impairment in India, लिखा है कि इसकी विजन इम्पेयरमेंट की वजह से भारत में जो प्रोडक्टिविटी लॉस है वो चौंसठ हज़ार छः सौ करोड़ रुपए का है एनुअली। मतलब कि अगर जो विजुअली इम्पेयर्ड लोग अगर ना होते तो इतनी ज़्यादा प्रोडक्टिविटी बढ़ पाती, मतलब अगर वो लोग भी सही तरीके से काम कर सकते या फिर उनके लिए ऐसे साधन डेवलप होते कि वो जो चाहते हैं करना वो कर पाते, क्योंकि वो साधन ही नहीं डेवलप है, वो चाहते तो हैं काम करना लेकिन सपोर्ट ही नहीं है उनके पीछे। तो अगर ऐसा सपोर्ट होगा तो ये जो लॉस है इसको भरने का प्रयास किया जाएगा। जैसा भी मैंने आपको बताया कि इसमें सिर्फ ये आप कह सकते हैं हेल्थ प्रोडक्ट ही नहीं है, इंश्योरेंस प्रोडक्ट नहीं है, बल्कि इसमें एम्प्लॉयबिलिटी वाली भी बात है। तो जो लोग आना चाहते हैं तो एम्प्लॉयबिलिटी भी इनको प्राप्त होगी इस क्षेत्र में। तो ये जो गैप है इसको भी फिल करने का प्रयास है स्टार हेल्थ की तरफ से। तो ये थी पूरी न्यूज। इंडिया में जब भी कुछ पहली बार होगा, इंडिया फर्स्ट होगा, तो वो हमेशा इंपॉर्टेंट रहेगा और उसको लेकर के आपके एग्जाम में भी कई तरह से चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे समझनी होंगी। बाकी ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। इस तरह की वीडियो चाहते हैं मिस ना हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, सभी लोगों को बाय।